जी बहुत बेहतर है।
और उम्मी का क्या हाल है नवाबशाह में?
वो भी वो भी ठीक जी।
ठीक, उनके काम हो गए सारे ठीक ठाक?
जी हो रहे हैं।
माशाअल्लाह। और डॉक्टर हमीद साहब का
वो हुज़ूर उनके अभी नेक का प्रॉब्लम जी।
उनकी जो नेक की टेंशन थी वो भी चल रही है?
जी अभी चल रही है।
हैं? क्यों?
अब वो कह रहे थे कि एक नई आपने दी है कोई दवाई वो ट्राई करें करें।
हाँ हाँ, इसीलिए मैंने क्यों कहा, मैंने तो दवाई दी थी, मेरा ख्याल था उसका फ़ायदा होगा उनको।
जी वो तीन चार दिन पहले ही उनसे मेरी बात हुई थी तब तो थी उनको अभी तकलीफ।
तुमने कहीं जाना है उठ के अभी?
नहीं।
बैठने की तरह से लग रहा है जिस तरह अभी उठ के जाना होता है कहीं। अच्छा फिर इंतज़ार करें उनका दो दो मिनट, बुलाने गई हैं ना अभी फ़ायदा को। अच्छा अच्छा, और बता दें इस अरसे में क्या ख़बरें हैं बाकी सबकी? उसकी बेटी कैसी है गुगू?
गुग्गू की?
और दूसरे का भी नाम लो बेचारे, हाशिम।
हाशिम हाशिम भाई।
अपने रिश्तेदार के लोग नाम देते हैं, दूसरे को भुला ही देते हैं।
जी हुज़ूर ठीक ठाक है।
हाँ, गुग्गू और हाशिम की बेटी अच्छी है, देखी आपने?
जी हुज़ूर जी ठीक ठाक है अच्छी है। जी देखी नहीं बताया है उन्होंने कि बहुत प्यारी है।
अच्छा अच्छा अच्छा, माशाअल्लाह। और आपकी तबीयत बिल्कुल नॉर्मल चल रही है अब करीबन?
हुज़ूर जो तकरीबन नॉर्मल की तरफ आ रही है अब पहले से बहुत बेहतर है।
तकरीबन। अच्छा ठीक। और तुम्हारा क्या हाल है तुम्हारा बाजी?
अस्सलाम
ठीक ठाक?
जी।
तुम्हें समझ आती है सारे दस वगैरह की, या तुम यूं ही बैठी रहती हो सिर्फ सवाब की खातिर?
नहीं समझ आती है कभी कभी।
हैं क्या
समझ आती समझ आती है पर um, कोई कोई लफ्ज़ मुझे समझ नहीं आते।
वो पूछ लिया करो बाद में, हैं नोट कर लिया करो, पूछ लिया करो।
अच्छा। अच्छा।
वैसे काफ़ी तुम ज़हीन हो माशाअल्लाह, जल्दी साथ चल पड़ी हो। पता नहीं कहाँ चले गए हैं वो। शुरू कर दें फिर तिलावत में ही आ जाएंगे इंशाअल्लाह। तिलावत कहाँ तक हुई थी? सोलह तक सिर्फ? अच्छा, पंद्रह से शुरू करना है, वहीं शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह युदखिलुल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार इन्नल्लाह यफ़अलु मा युरीद। मन कान यज़ुन्नु अल्लन यंसुरहुल्लाहु फ़िद-दुन्या वल आखिरति फलयमदुद बिसबबिन इलस-समाइ सुम्मा लियक़्तअ फलयंज़ुर हल युज़हिबन्न कैदुहु मा युग़ीज़।
वकज़ालिका अंज़लनाहु आयातिन बय्यिनातिन व अन्नल्लाह यहदी मन युरीद। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वस्साबिईना वन्नसारा वस्साबिईना वन्नसारा वलमजूस वल्लज़ीना अशरकू इन्नल्लाह यफ़सिलु बैनहुम यौमल क़ियामति इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन शहीद। अलम तरा अन्नल्लाह यसजुदु लहू मन फ़िस्समावाति व मन फ़िल अर्दि वश्शम्सु वल क़मरु वन्नुजूमु वल जिबालु वश्शजरु वद्दवाब्बु व कसीरुम मिनन्नास व कसीरुन हक़्क़ अलैहिल अज़ाब व मन युहिनिल्लाहु फ़मा लहू मिन मुकरिम इन्नल्लाह यफ़अलु मा यशा। सजदा। क्यों जी नासिर रशीद क्या बना?
जी आ गई।
अच्छा। हाज़ान खस्मान इख्तसमू फ़ी रब्बिहिम फल्लज़ीना कफ़रू फ़क़ुत्ति फल्लज़ीना कफ़रू क़ुत्तिअत लहुम थियाबुम मिन नार युसब्बु मिन फ़ौक़ि रूऊसिहिमुल हमीम युसब्बु मिन फ़ौक़ि रूऊसिहिमुल हमीम युसहरु बिही मा फ़ी बुतूनिहिम वल जुलूद वलहुम मक़ामिउ मिन हदीद कुल्लमा अरादू अन यख़रुजू मिन्हा मिन गम्मिन उईदू फ़ीहा वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़। इन्नल्लाह युदख़िलुल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार युहल्लौन फ़ीहा मिन असाविर मिन ज़हबिन व लुअलुआ व लिबासुहुम फ़ीहा हरीर। वहुदू इला तय्यिब मिनल क़ौलि वहुदू इला सिरातिल हमीद। इन्नल्लज़ीना कफ़रू व यसुद्दूना अन सबीलिल्लाहि वल मस्जिदिल हराम अन सबीलिल्लाहि वल मस्जिदिल हराम अल्लज़ी जअलनाहु लिन्नासि सवाअन आकिफु फ़ीहि वल बाद वमन युरिद फ़ीहि बिइल्हादिन बिज़ुल्मिन नुज़िक़हु मिन अज़ाबिन अलीम। वइज़ बव्वअना लिइब्राहीम मकानल बैति अल्ला तुशरिक बिही शैअन वतहिर बैतिय लित्ताइफ़ीन वल क़ाइमीन वर्रुक्कइस्सुजूद। वअज़्ज़िन फ़िन्नासि बिल हज्जि यातूक रिजालन वअला कुल्लि ज़ामिरिन ज़ामिरिन यातीन मिन कुल्लि फ़ज्जिन अमीक़ लियशहदू मनाफ़िअ लहुम वयज़कुरु इस्मल्लाहि फ़ी अय्यामिन मालूमातिन अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम फ़कुलू मिन्हा वअत्इमुल बाइसल फ़क़ीर। सुम्मा लियक़्ज़ू तफ़सहुम वलियूफ़ू नुज़ूरहुम तफ़सहुम सुम्मा लियक़्ज़ू तफ़सहुम वलियूफ़ू नुज़ूरहुम वलियत्तवफ़ू बिल बैतिल अतीक़। ज़ालिक वमन युअज़्ज़िम हुरुमातिल्लाहि फ़हुव ख़ैरुल लहू इंद रब्बिहि। वउहिल्लत लकुमुल अनआमु इल्ला मा युत्ला अलैकुम फ़ज्तनिबुर रिज्स मिनल औथानि वज्तनिबू क़ौलज़्ज़ूर। हुनफ़ा लिल्लाहि ग़ैर मुशरिकीन बिहि वमन युशरिक बिल्लाहि फ़कअन्नमा ख़र्र मिनस समाइ फ़तख़तफ़ुहु त्तयरु औ तहवी बिहिर्रीहु मिन फ़ी मकानिन सहीक़। फ़तख़तफ़ुहु त्तयरु औ तहवी बिहिर्रीहु फ़ी मकानिन सहीक़। ज़ालिक वमन युअज़्ज़िम शआइरल्लाहि फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। लकुम फ़ीहा मनाफ़िउ इला अजलिन मुसम्मन इला अजलिन मुसम्मन सुम्मा महल्लुहा इलल बैतिल अतीक़।
इन अल्लाह युदखिलुल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहात, यकीनन अल्लाह ताला दाखिल फरमाएगा उन लोगों को जो ईमान लाए, अल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहात और नेक अमाल किए, जन्नातिन तजरी मिन तहतिल अनहार, ऐसे ऐसे बागात में या ऐसी जन्नतों में जिनके दामन में नहरें बहती हैं या जिनके नीचे नहरें बहती हैं। इन अल्लाह यफ़अलु मा युरीद, यकीनन अल्लाह ताला जो चाहता है करता है, यकीनन अल्लाह ताला वो करता है जो चाहता है। मन काना यज़ुन्नु, जो भी ये गुम, जो भी गुमान करता है, अल्लाह यंसुरहुल्लाहु फ़िद दुनिया वल आखिरा, कि अल्लाह ताला दुनिया में और आखिरत में उसकी मदद नहीं फरमाएगा। यहाँ यंसुरहु से मुराद हज़रत Muhammad मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मन काना यज़ुन्नु अल्लाह यंसुरहुल्लाहु फ़िद दुनिया वल आखिरा, कि अल्लाह Muhammad रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ना दुनिया में मदद फरमाएगा ना आखिरत में। फल यमदुद बेसबबिन इलस्समाए, तो उसे चाहिए कि वो आसमान तक पहुंचने का कोई ज़रिया अख्तियार करे। थुम्मल यक्ता, फिर उस ताल्लुक़ को काट दे जो हज़रत Muhammad रसूलुल्लाह का अल्लाह से है या अल्लाह का Muhammad रसूलुल्लाह से है। फल यंजुर हल युज़हिबन्न कैदहू मा यगीज़, फिर वो देखे कि क्या जो उसने तदबीर की है या उसकी तदबीर उस चीज़ को दूर कर सकती है जो उसके गैज़ का सबब बनी हुई है, यानी उसको गैज़ दिलाने का और उसके अंदर अंदर खोलने का और हसद में जलने का जो चीज़ भी सबब बन गई है, क्या उसकी ये तदबीर उसे दूर कर सकती है? इस सिलसिले में ये बात काबिल ज़िक्र है कि मुख्तलिफ़ तर्जुमा करने वालों ने ज़माइर के इशारों को मुख्तलिफ़ सिमतों में फेरा है और ये आयत जिस तरह ज़ाहिर ज़ाहिरी लफ्ज़ हैं उस तरह बाज़ दफ़ा समझने में दिक्कत पेश आती है कि इसका मकसद क्या है। मन काना यज़ुन्नु अल्लाह यंसुरहुल्लाहु फ़िद दुनिया वल आखिरा, इसकी एक ज़मीर तो उस ज़न करने वाले की अपनी तरफ भी जा सकती है कि जो भी गुमान करता है कि अल्लाह उसकी दुनिया में और आखिरत में मदद नहीं करेगा तो वो फिर अपना ज़ोर मार देखे।
उसको अपनी तदबीर से भी कोई फ़ायदा नहीं पहुंचेगा। एक ये माना इम्कानी तौर पर मौजूद है, मगर अक्सर अहले इल्म इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि यहाँ यंसुरहू से हू की ज़मीर हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की तरफ जाती है। मगर आगे जाके फिर दिक्कत पेश आ जाती है, फल यमदूद बेसबबिन इलस्समाए, वो एक रस्सी आसमान की तरफ फेंके, ये भी तर्जमा किया गया है, कोई सीढ़ी लगाए आसमान की तरफ, सुम्मल यक्ता, फिर उसे काट दे। तो फिर काटे क्यों? अगर ख़ुद ही सीढ़ी आसमान की तरफ फेंके तो उस सीढ़ी को क्यों काट दे या उस रस्सी को क्यों काट दे? और काटने के बाद फिर देखे कि क्या उसकी तदबीर काम आई कि नहीं, उसका गैज़ दूर हुआ कि नहीं। इसके अंदर कोई लॉजिक नहीं है, कोई अंदरूनी इसमें लॉजिक को क्या कहते हैं, मंतक नहीं है इसके अंदर। यानी ये कैसा दावा है कि अगर तुम समझते हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुदा, तुम ये गुमान करते हो कि अल्लाह मदद नहीं करेगा ना दुनिया में ना आखिरत में, तो एक रस्सी आसमान की तरफ फेंको, उस पर चढ़ जाओ और फिर रस्सी को काट दो। अव्वल तो ये कि जो रस्सी नीचे से ऊपर जा रही है उसको काटने, उसका नीचे से काटना चाहिए, फिर उसको ऊपर से तो लटकी नहीं हुई, जो ऊपर से लटकी हो उसको काटें तो वो गिरेगा, और ऊपर का फुन्ना काटने से इसको क्या फ़र्क पड़ेगा? और फिर इस बात का दलील का क्या ताल्लुक़ बनता है कि फिर वो देखे कि क्या उसकी तदबीर किसी काम आई कि ना। इसलिए इसका मेरे नज़दीक तो सिर्फ एक ही हल है कि फल यमदुद बेसबबिन इलस्समाए, वो आसमान तक अपना ज़ोर लगा देखे, आसमान तक जिस हद तक वो समझता है वो खुदा का है, तो फिर वो रसाई करे। फल यख्ता से मुराद, सुम्मल यख्ता से मुराद अपनी रस्सी नहीं बल्कि Muhammad रसूलुल्लाह की रस्सी काटे। Muhammad रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो ताल्लुक़ काटे जो वो समझता है कि नहीं है, तो फिर काट के दिखा दे, कभी नहीं काट सकेगा, उसका गैज़ उसी तरह रहेगा। और गैज़ दरअसल इस बात का सबूत है कि उसका गुमान झूठा था और मसनूई था। अगर वाक़ियतन वो यकीन रखता कि अल्लाह इसकी दुनिया में और आखिरत में मदद नहीं करेगा, तो तकलीफ़ क्या हो रही है उसको? उसका गैस व गज़ब बता रहा है कि वो झूठा है।
बस ये भी आज़मा देखे कि दुआ कर ले और खुदा तक पहुँचे और फिर देखे कि क्या गैज़ में कोई कमी आई। ये बिल्कुल वही मज़मून है जो हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने बतौर चैलेंज उलमा को दिया। आपने फरमाया, तुम जो हसद में खोल रहे हो और हर मुमकिन दुनिया की तदबीरें कर रहे हो कि मुझे हलाक और बर्बाद कर दो, तो आसमान तक क्यों नहीं पहुँचते? सजदों में गिरो, खुदा को पुकारो, वही है जो मेरा ताल्लुक़ मुनक़ते करके मुझे हलाक कर सकता है। तुम कहते हो मेरा खुदा से कोई ताल्लुक़ ही नहीं, तुम कहते हो अल्लाह ताला मेरी मदद करता नहीं है। तो अगर अल्लाह ही का मामला है तो उसी की तरफ जाओ, तुम क्या कर सकते हो यहाँ बैठे दुनिया में? और फिर देखो कि तुम्हारी आंखों के हल्के गल जाएंगे रोते रोते, तुम्हारी पलकें झड़ जाएंगी और तुम माथे रगड़ लो ज़मीन पे जितने चाहो। नामुमकिन है कि तुम अल्लाह का मेरे साथ ताल्लुक़ काट सको। ये वो मज़मून है कि वो चीज़ जो तुम्हें गज़ब दिला रही है वो तुम्हारे इस गुमान को झुटला रही है कि खुदा का Muhammad रसूलुल्लाह से कोई ताल्लुक़ नहीं। बस अगर ये गुमान है भी तो फिर यूँ ये कर देखो, तुम भी फिर आसमान पे जाओ जिसका ताल्लुक़ है, और वहाँ जाके काटो जहाँ से ताल्लुक़ चलता है, फिर भी तुम उसी तरह घुलते रहोगे गमों में और फ़िक्रों में, क्योंकि जो तुम जो कुछ तुम करोगे दुआओं के ज़रिए अपने ज़ोम में, उससे तुम्हारे जलन में एक ज़र्रा भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। मुसलसल हज़रत Muhammad रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरक्की करते चले जाएंगे, ये मज़मून है। वह कज़ालिका अंज़लनाहु आयातिन बय्यनातिन, और इसी तरह हमने उतारी खुली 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 निशानियाँ या खुले खुले निशानात उतारे। व अन्न अल्लाह यहदी मन युरीद, और ये कि अल्लाह हदायत देता है जिसे वो चाहता है। वह कज़ालिका, कज़ालिका का मफ़हूम यहाँ कैसे ज़ाहिर किया जाए? इसी तरह, इसी तरह का इशारा इस आयत की दलील की तरफ है। फरमाया जिस तरह हमने ये दलील दी है जो एक बहुत ही रोशन और खुली खुली दलील है, जो आखिर पर उसके ज़न को वैसे ही झूठा कर रही है। गुस्से की तक और तकलीफ़ की वजह क्या थी अगर तरक्की न करते Muhammad रसूलुल्लाह, और कहते ये हो कि दुनिया में भी नामुराद होगा और आखिरत में भी नामुराद होगा। तो इस तरह हम जब बातें खोलते हैं तो खुले खुले निशानात हम इसी तरह उतारते चले जाते हैं।
व अन अल्लाह, और ताकि तुम जान लो मुराद है। व अन अल्लाह, और ये इसलिए है कि तुम जान लो कि यहदी मन युरीद, कि अल्लाह जिसे हदायत, उसे हदायत देता है जिसे वो चाहता है। इन्नल आमनु वल्लज़ीना हादू, यकीनन वो लोग जो ईमान लाए, वल्लज़ीना हादू, और वो लोग जो यहूदी हुए, वस्वाबईना और सितारा परस्त ना, वस्वाबईना और वो लोग जिन पर दीगर मुल्कों में मुख्तलिफ़ वक्तों में इलाही तालीम उतारी गई, वन्नस्वारा और नसरानी, वल मजूसा और सितारा परस्त, वल्लज़ीना अशरकू और वो लोग जिन्होंने शिर्क किया। इसमें तमाम तर किस्में सब मज़ाहिब की दाखिल हो गई हैं इस आयत में। इन अल्लाह यफ़सिल बैनहुम यौमल क़यामा, अल्लाह उनके दरमियान क़यामत के दिन फ़ैसला फ़रमाएगा। इन अल्लाह अला कुल्ल शैन शहीद, यकीनन अल्लाह ताला हर चीज़ पर निगरान है। इसी मज़मून की बाज़ दूसरी आयात हैं जिनमें मजूस का और मुशरिकीन का ज़िक्र नहीं, और उनमें ये वादा है कि अगर वो यौम आखिरत पर भी ईमान लाते हों और नेक अमल करें तो अल्लाह उनको जज़ा देगा। इसी दुनिया में ही उनका फ़ैसला फरमा दिया गया है। लेकिन जहाँ मजूस और मुशरिकीन का ज़िक्र आ गया, वहाँ फरमाया कि इनके दरमियान फ़ैसला क़यामत के दिन किया जाएगा और वहाँ खोल दिया जाएगा कि कौन सच्चा था और कौन झूठा था। अलम तरा अन अल्लाह यसजुदु लहू मन फ़िस समावात, क्या तूने नहीं देखा कि अल्लाह ताला को सजदा करता है जो भी आसमानों में है और ज़मीन में है। वह शम्सो और सूरज भी उसी को सजदा करता है और चांद भी, वल क़मर हो, वन्नुजूम और सितारे भी, वल जिबाल और पहाड़ भी, वह शजर और दरख्त भी, वह दवाब और तमाम चलने फिरने वाले जानदार, वह कसीर मिन नास और लोगों में से भी अक्सर, वह कसीर हक़्क़ा अलैहिल अज़ाब और अक्सर भी अक्सर ही हैं जिन पर अज़ाब भी फ़र्ज़ हो गया है। अब ये बहुत दिलचस्प मज़मून इस पहलू से है कि कानून कुदरत का जहाँ तक ताल्लुक़ है, उसके सामने ये सब चीज़ें मुकम्मल तौर पर सजदा रेज़ हैं। खुदा की हर मखलूक आसमान हो या ज़मीन हो, सू चांद, सूरज, सितारे हों, पहाड़ हों या दरख्त और जानवर भी, ये सारे जिनमें ख़ुद गलत फ़ैसला करने की ताकत नहीं है, यानी वो मजाज नहीं बनाए गए इस बात के कि अपनी चाहें तो गलत फ़ैसला करें, जिनको खुदा ताला के कवानीन के सामने चलने की तालीम फितरतन दी गई है। ये वो सारी चीज़ें हैं जो शऊर में इंसान से कम होने के बावजूद खुदा के हजूर सजदा रेज रहती हैं। और कसीरों मिन नास, और लोगों में से भी एक बड़ी तादाद सजदे करती दिखाई देती है। दिखाई देती है कि मज़मून इसलिए इसमें मैंने दाखिल दाखिल तो नहीं किया, इसमें से निकाला है कि कसीर अगर सजदा करते हैं तो कसीर पर अजाब फ़र्क नहीं होने, फ़र्ज़ नहीं होना चाहिए। इसके मान बाद ये जो फरमाया गया है कि कसीर हैं जिन पर अजाब फ़र्ज़ कर दिया गया है, तो इसके जवाब में तो इंसान ये तवक्को रखता है कि कसीर अगर सजदा करते हैं तो कसीर हैं जिन पर जन्नत फ़र्ज़ कर दी गई है। तो मालूम हुआ कि कसीर सजदा करने वालों में से जिनमें वो सारी किस्में मौजूद हैं जो पहले गुज़र चुकी हैं मज़ाहिब की, फ़िल हकीकत खुदा को सजदा नहीं करते, देखने में करते हैं, और इस वजह से सजदा रेज़ होने के बावजूद उन पर अजाब फ़र्ज़ हुआ हुआ है। और बाकी सब किस्म की मखलूक़ात में से किसी का सजदा भी मसनूई नहीं, वो हकीकी है। बस इंसान को इससे सबक लेना चाहिए कि उससे अदना जितनी भी किस्में हैं तख्लीक की, उनके सजदे तो मंजूर हैं क्योंकि वो मसनूई नहीं, उनमें गैर की मिलौनी नहीं है। इंसान के सजदे में आकर फिर गैरुल्लाह की मिलौनी मिलौनी शुरू हो जाती है। इसलिए अगरचे बज़ाहिर कसरत से इंसान भी सजदा रेज़ है, जैसा कि पहली आयत में उनके मज़ाहिब की तफसील बयान फरमा दी गई, लेकिन फ़िल हकीकत अक्सर के सजदे नामकबूल होंगे और उन पर अजाब फ़र्ज़ हो चुका है। मैं युहिन अल्लाह फ़मा लहू मिन मुकरिम, जिसे अल्लाह ज़लील कर दे उसको इज़्ज़त देने वाला कोई नहीं। यकीन अल्लाह ताला जो चाहता है वही करता है। हाज़ान खसमाने, ये दो गिरोह हैं जिन्होंने खूब बहस की, खूब मुनाजरे किए।
इसका बाज़ ये तर्जमा करते हैं हाज़ान ख़समान इख्तसमू, ये फिर रब्बिहिम, ये दो झगड़ालू हैं जिन्होंने अपने रब के बारे में खूब झगड़े किए। तो अव्वल तो दो वो हैं नहीं, पीछे तो कईयों का जिक्र हो चुका है। आखिरी सूरत में दो ही गिरोह बनते हैं, एक मोमिनों का और एक गैर मोमिनों का। तो मुराद ये है कि ये दो गिरोह हैं, एक खुदा को रब को मानने वाले और एक रब को ना मानने वाले। ना मानने वाले और अल्लाह की के वजूद का इनकार करने वाले आपस में खूब मुनाजरे करते हैं। ये जो है कि खुदा इख्तसम से मुराद झगड़ा करना जो गलत मानों में है, ये ज़रूरी नहीं है कि इख्तसमा से मुराद या ख़सम से मुराद महज़ फजूल झगड़ा लिया जाए। ख़सम से मुराद दर हकीकत बड़ी शिद्दत की बहस है, ज़ोर के साथ मुनाजरा हो रहा हो, इसको ख़सम कहते हैं। और Quran करीम ने इसी लफ्ज़ ख़सम को इस्तेमाल फरमाया है अम्बिया के ताल्लुक़ में भी। वलक़द अरसलना इला समूद अख़ाहुम सालिहा, और हमने समूद की तरफ भेजा उनका भाई सालेह, अन इब्दुल्लाह, कि वो अल्लाह की इबादत करें। फ़इज़ा हुम फ़रीक़ान, बस वो दो हिस्सों में बट गए, यख्तसिमून, खूब आपस में उन्होंने बहसें की, एक खुदा वाले और एक गैर खुदा वाले, एक हज़रत समूद हज़रत सालेह और एक समूद की कौम। ये दो ग्रोह बन गए, एक वो जो खुदा के हक़ में बहसें कर रहे थे, एक वो जो खुदा के ख़िलाफ़ बहसें कर रहे थे। तो हाज़ान ख़समाने से मुराद खुदा वाले और गैर खुदा वाले, खुदा के मुनकरीन, उन्होंने आपस में खूब बहसें की। फ़ल्लज़ीना कफ़रू, बस वो जो काफिर हुए या जिन्होंने इनकार किया, क़ुत्तिअत लहुम थियाबुन मिन नार, उनके लिए आग के कपड़े क़ता किए जाएंगे, आग से कपड़े काटे जाएंगे। युसब्बु मिन फ़ौक़ रुऊसिहिमुल हमीम, उनके चेहरों, उनके सरों के ऊपर से खौलता हुआ पानी डाला जाएगा। युसहरु बिही मा फ़ी बुतूनिहिम, जिससे गल जाएगा, गला दिया जाएगा जो उनके पेटों में है। वल जुलूद, और चमड़े भी गला दिए जाएंगे। वलहुम मक़ाम मिन हदीद, और उनके लिए लोहे के हथौड़े होंगे। कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा मिन गम्मिन, जब कभी भी वो इरादा करेंगे कि उसमें से गम की शिद्दत की वजह से निकल जाएं, उईदू फ़ीहा, उसी में वो लौटा दिए जाएंगे। वज़ूक़ू अज़ाब हरीक़, और गोया ये उनसे कहा जाएगा कि चखो जहन्नम का या जलाए जाने का अज़ाब। ये जो सारी इबारत है, इसी के अंदर ये बात मुज़मिर है कि ये हमें समझाने के लिए हमारी इस्तिलाहों में गुफ्तगू हो रही है, मगर वहाँ जो अज़ाब की नौइयत है वो बैन ही वो नहीं जो हम इन लफ्ज़ों से समझते हैं। उसकी वजह यह है, इस इबारत के अंदर ये बात दाखिल है कि उनके कपड़े आग के कपड़े काटे जाएंगे, आग के कपड़े पहने होंगे, ऊपर से खौलता पानी डाला जाएगा जो जिल्दों को गलाएगा। तो साफ पता चलता है कि वो खौलता पानी पहले तो आग को बुझाएगा ना, जो कपड़े उन्होंने पहने हुए हैं। तो जो बज़ाहिर मुतज़ाद बातें हैं, ये इस दुनिया की इस्तिलाहों में मुमकिन नहीं है। फिर जब ऐसा पानी डाला जाए जो अंदर के हर चीज़ को जो अंदरूने में है वो सब कुछ जला दे, गला दे, गला दे उसको, और फिर हथौड़े भी हों, फिर वो निकल के भाग के कहाँ जाएंगे, निकलने की कोशिश कैसे करेंगे? क्योंकि जिनके चमड़े गल गए हों, जिनके पेट में सब कुछ भस्म हो जाए, सब कुछ भी ना रहे बाकी, और आग उनके इर्द गिर्द भी लिपटी हुई हो, वो निकलने की कोशिश कैसे करेंगे? क्या तसव्वुर है जो उभरता है अगर हम मादी मानों में इस आयत के मज़मून को लें? इसलिए साफ पता चलता है कि वो एक ऐसी तख्लीक है जो इंसान की तख्लीक बाद में होनी है, जिस पर ये बातें सादिक आ सकती हैं मुहावरतन, और हमें समझाने के लिए जो भयानक मंज़र है वो खींचा जा रहा है। लेकिन ये ऐसा मंज़र भी नहीं जिसको हम बिल्कुल ही ना समझ सकें। इस दुनिया में भी अगर हम इंसान के ज़हनी और रूहानी अज़ाब का तसव्वुर बांधें तो इस किस्म की कैफियत होती है। उसके ऊपर कहते हैं मुसीबतों के पहाड़ आ पड़े मेरे सर पर, और मैं तो आग में लिपटा हूँ, जल रहा हूँ। यहाँ तक कि बाज़ मरीज़ भी ये कहते हैं कि मैं मैं तो आग में लिपटा हुआ हूँ और जल रहा हूँ, और अंदर तक सब कुछ गल गया है, लेकिन उससे निकलने की कोशिश करते हैं, किसी ज़रिए से इस मुसीबत से निजात पाएँ, लेकिन नहीं पा सकते।
तो एक छोटा सा नज़ारा इस दुनिया में उन लोगों का भी सामने आता है जो बड़े बड़े भयानक जुर्म करने के बाद ऐसे वक्त में पछताते हैं जब बहुत देर हो चुकी होती है। बड़े बड़े मज़ालिम किए, तरह तरह के अजाब लोगों को दिए और फिर वो उनके ख़्याल दिल को पे खोलते रहते हैं और चैन नहीं पाते। बाज़ तौबा कर लेते हैं, फिर भी वो तकलीफ़ रहती है। चुनांचे मुझे कई लोगों ने ख़त लिखा है कि हम खुदा के फज़ल से मुखलिस अहमदी बन चुके हैं, लेकिन जो हमने तकलीफ़ें दी अहमदियों को, वो अब तक हमारे दिल पर एक अजाब की तरह पड़ी हुई हैं और हम निकल नहीं सकते इससे। दुआ के लिए लिखा। तो ये मज़मून असल में रूहानी तौर पर इस दुनिया में भी हम देख लेते हैं, अगर आंखें खोलें तो ये जो नक्शा है, अगर इसको ज़ाहिरी लिया जाए जैसे बाज़ लोग लेते हैं, तो इसके अंदरूनी तज़ादात ऐसे हैं जो Quran की तरफ मंसूब ही नहीं हो सकते। नई तिलावत जो आगे है ना अभी, हाँ। इन अल्लाह युदखिलुल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात जन्नातिन तजरी मिन तहतिल अनहार, यकीन अल्लाह ताला दाखिल फरमाएगा उन लोगों को जो ईमान लाए, व अमिलुस्सालिहात और नेक अमाल किए, जन्नातिन ऐसी ऐसे बाग़ों में या जन्नतों में, तजरी मिन तहतिहल अनहार जिन बाग़ों के नीचे नहरें बहती होंगी, युहल्लौन फ़ीहा मिन असाविरा वो उन जन्नात में सोने के कंगन पहनाए जाएंगे, पहनाए जाएंगे या कड़े पहनाए जाएंगे, मिन ज़हबिन सोने के, असाविर कंगनों को या कड़ों को कहते हैं, वो लोलुआ और मोती भी, व लिबासुहुम फ़ीहा हरीर और उनका लिबास वहाँ रेशम होगा। तो अब ये जो नक्शा है ये भी बता रहा है कि ज़ाहिरी तौर पर ये मुराद नहीं है कि जेवर कड़े पहन के बैठे होंगे, ये तो इस दुनिया की जो इंसान की ज़ीनत की इंतहाई के इंतहाई तसव्वुरात हैं, जो बहुत अमीर लोग या बड़े बड़े सरदार अपनी बड़ाई के इजहार के लिए किया करते हैं, ये वो नक्शे हैं। मगर वहाँ इससे मिलती जुलती कोई चीज़ें होंगी जो बड़ाई और शौकत तो देंगी, मगर ज़ाहिरी तौर पर ना वो कंगन होंगे ना वो लिबास इस तरह होंगे जैसे हम समझते हैं। वो हुदू तय्यब मिनल कौल, और कौल में से जो तय्यब कौल है उसकी तरफ उनकी हदायत की जाएगी।
वह हुदू इला सुरातिल हमीद, और क़ाबिल तारीफ़ रस्ते की तरफ उनकी हद, उनको हदायत दी जाएगी। हुदू इला तय्यब मिनल कौल, ये जो मज़मून है ये चूँकि हर मोमिन पर जिसको ये जज़ा दी गई है उस पर इतलाक़ पा रहा है, इसलिए ये बताना मकसूद है कि तुम्हारी इस दुनिया की बातों की तर्ज वहाँ कायम नहीं रहेगी। तुम ज़ुबान के अगर सख्त भी हुए और कई पहलुओं से काबिल एतराज़ गुफ्तगू का अंदाज़ भी हुआ, अगर तुम बख्श दिए गए और जन्नतों में दाखिल किए गए तो तुम्हें उन रस्तों वो उन, उन बातों की तरफ हदायत दी जाएगी जो बहुत तैयब हैं। बस तुम्हारे मुंह से अच्छी बातें निकलेंगी, कभी कोई बुरी बात तुम्हारे मुंह से नहीं निकलेगी। वह लिबासुहुम फ़ी हरीर, यानी तुम, मैं कह रहा हूँ मगर वहाँ गायब का सीगा है, उनके वो ऐसी बातों की तरफ ले जाए जाएंगे रहनुमाई करते हुए जो बहुत अच्छी बातें हैं। वह हुदू, और हदायत दी जाएगी उनको ऐसे रस्तों की तरफ जिन पर चलना काबिल तारीफ़ है। इन्नल लज़ीना कफ़रू व यसुद्दून अन सबीलिल्लाह, यकीनन वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया और अल्लाह के रस्तों से रोकते हैं, अल्लाह के रस्ते से रोकते हैं। वल मस्जिद हराम, और मस्जिद हराम से रोकते हैं। अल्लज़ी जालना हो लिन्नास सवान आकिफ़ फ़ीहि वल बाद, उस मस्जिद हराम यानी खाना काबा से रोकते हैं जिसको हमने सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बनाया बल्कि लिन्नास बनाया है, तमाम बनी नौ इंसान की खातिर बनाया है। सवान आकिफ़ फ़ीहि वल बाद, अब सवा का लफ्ज़ दोनों तरफ चल रहा है, लिन्नास सवा, सब इंसानों के लिए बराबर, और सवान आकिफ़ फ़ीहि वल बाद, वो इंसान ख्वाह वहाँ एतकाफ़ कर, कर करने के लिए आएँ, वहाँ बैठ रहने के लिए आएँ, मुजाविर बन जाएँ उस जगह के, या वो बाद कहेंगे बाहर से आने वाला जो भी है, यानी मुराद ज़ियारत करके वापस चले जाने वाला। बादिया नशीन अरब अरब के शहरों के गिर्द गिर्द जो लोग रहा करते थे उनको बादिया नशीन कहते थे। तो वलबाद से मुराद इर्द गिर्द के लोग जो आते हैं और चले जाते हैं, और आकिफ़ कहते हैं जो वहाँ बैठ रहे हैं। बस दोनों के लिए हमने बराबर बनाया और इंसानों के लिए भी बराबर बनाया। ये Quran करीम में बारहा ऐसा है, ऐसा होता है कि बीच का लफ्ज़ दोनों तरफ पढ़ा जा सकता है और दोनों तरफ बिल्कुल सही माने देता है। पहली आयत जो Quran करीम की उसकी मिसाल सामने है, ला रैबा फ़ी है हुदल मुत्तकीन, तमाम उलमा मुत्तफ़िक़ हैं कि इसको दोनों तरफ पढ़ना जायज़ है। तो यहाँ भी मैं समझता हूँ वही मज़मून है, क्योंकि पहला घर जो खुदा के लिए बनाया गया है, जो जो बनाया गया, उसको अल्लाह ताला ने यही फरमाया अल्लज़ी इन अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नास है, पहला घर जो बनाया गया लोगों की खातिर बनाया गया। तो खाना काबा के साथ तमाम बनी नौ इंसान के फ़वाइद वाबस्ता हैं और इंसानियत को इकट्ठा करने वाली जगह है, इसलिए यहाँ से इंसान को रोकना जायज़ नहीं, सवाए इसके कि वो शिरक करने वाला हो और यहाँ शिरक करना चाहे। बस मुशरिकाना हरकतों की यहाँ इजाज़त नहीं दी जा सकती, वरना इंसानों को रोकने का किसी को हक़ नहीं। वह मैं युरिद फ़ी है बेइल्हादिन, बस जो कोई जुल्म की राह से इस इस खुदा के कानून में कजी पैदा करने की कोशिश करे, बहाने ढूंढे कि किसी तरह खुदा के बंदों को खाना काबा तक पहुंचने से रोक दूं, नुज़िक़ मिन अज़ाब अलीम, हम उसे दर्दनाक अज़ाब पहुंचाएंगे, चखाएंगे के लफ्ज़ है नुज़िक़ मिन अज़ाब अलीम। ये नुज़िक़ के मुतल्लिक़ पहले ग़ालिबन मैं ज़िक्र कर चुका हूँ कि चखाने से मुराद ये नहीं है कि थोड़ा सा अज़ाब दे के हटा दिया जाएगा, अज़ाब की सख्ती की तरफ इशारा है, जिसको चखना ही नाकाबिल बर्दाश्त है और जिसे एकदम लिया जा ही नहीं सकता। बहुत तेज़ गर्म पानी या गर्म चाय की एक प्याली आप पी के देखें, छोटे छोटे चुस्कियाँ इंसान भरता है शुरू शुरू में, क्योंकि नामुमकिन है कि चख से चखने से ज़्यादा उसे इस्तेमाल कर सके। तो चखने से मुराद अज़ाब का कम होना नहीं, बल्कि उसकी तकलीफ़ और शिद्दत में ज़्यादती की तरफ इशारा है। वइज़ बवाना ले इब्राहीमा मकान अल बैत, और जब हमने इब्राहीम के लिए मकान अल बैत बनाया, खाना काबा की जगह मुराद ली जाती है, वही मैंने भी तर्जमा किया है, मगर अल बैत को मकान बनाया है असल बात। यानी पहले था ना आकिफ़ भी होते हैं उसमें जो आके बैठ रहते हैं, तो इब्राहीम ने भी इसे घर बना लिया। जब हमने इब्राहीम के लिए जगह बनाई, बैत में मकान, बैत में एक मुकाम, एक ठहरने की जगह। अल बैत से मुराद खुदा का घर।
अल्लाह तुशरिक बी शैन, ये कहते हुए कि तू मेरे साथ किसी को शरीक न ठहरा, कोई चीज़ भी शरीक न ठहरा। व ताहिर बैती ताइफ़ीना, और मेरा घर पाक व साफ़ कर ताइफ ताइफ़ीन के लिए जो आकर खाना काबा का दौर करते हैं, इर्द गिर्द उसके चक्कर काटते हैं। वल क़ायमीना, और उनके लिए भी जो वहाँ क़याम करते हैं। व रुक्का सुजूद, और उनके लिए भी जो रुकू करते हैं और उनके लिए भी जो सजदे करते हैं। तो खड़े होने वाले, रुकू करने वाले, सजदा करने वालों और तवाफ़ करने वालों के लिए मेरे घर को पाक और साफ़ कर। अब बवाना ले इब्राहीमा फरमाया, मगर अमर वाक़या ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर तक कभी कभी आते थे और चले जाया करते थे। तामीर के बाद भी हज़रत इस्माईल वहाँ मुतवल्ली रहे और हज़रत इब्राहीम का मुस्तकिल वहाँ क़याम साबित नहीं है। तो बवाना अल इब्राहीमा से क्या मुराद बनेगी फिर? इसलिए कि इब्राहीम तौहीद का एक सिंबल है और हर कसो नाकिस को वहाँ इजाज़त तो है, मगर खाना तामीर, खाना काबा की गरज़ उस मुवाहिद से पूरी होती है जो इब्राहीम है, जिसमें इब्राहीमी सिफ़ात पाई जाती हैं। बस गोया तामीर तो उसकी खातिर किया गया और घर उसी का है ये, जो मुवाहिद आज़म है। रसूलुल्लाह वसल्लम से पहले की बात हो रही है। जो कामिल तौर पर मुवाहिद था उसको हमने इस घर ये घर वा, इस घर वाला बना दिया, क्योंकि खुदा जो वाहिद है और अहद है वही इस घर का मालिक है। तो ये घर उसी का कहला सकता है जो तौहीद परस्त हो, और ऐसा तौहीद परस्त हो कि गैर किसी गैर को खुदा के साथ शरीक न ठहराए। इसका ये माना लेना गलत है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वहीं अपना घर बना लिया और हमेशा वहीं ठहरे रहे, क्योंकि तारीख़ वाज़े तौर पर इस बात की तरदीद करती है। बस मानवी तौर पर है कि ये घर गोया इब्राहीम का घर था जो बैतुल्लाह कहलाता है, इसलिए कि हमने उसे कहा था कि तू शिरक नहीं करेगा, किसी को शरीक नहीं ठहराएगा, और यही उसने किया। जो खुदा कहता था वही करता था। तो घर इब्राहीम का करार देने की वजह यह बयान फरमाई है, अल्लाह तुशरिक बी शैअन व ताहिर बैती ताइफ़ीन वल क़ाइमीन व रुक्क सुजूद। ये वो सिफ़ात इब्राहीमी हैं जो इस घर का मालिक या इस घर वाला कहलाने के लिए ज़रूरी हैं।
लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बज़ात ख़ुद इसकी तौफ़ीक उस तरह नहीं मिली जैसे बज़ाहिर नज़र आता है। मगर हज़रत इस्माईल आपके नुमाइंदा बने और इन मानों में भी ये आयत आप ये इन मानों में भी ये आयत हज़रत इब्राहीम पर इतलाक़ पाती है कि इब्राहीम को जो हुक्म दिया गया या इब्राहीम की खातिर जो घर बनाया गया, उसके बेटे ने उसकी नुमाइंदगी में उसी तरह उसको आबाद किया और वही खिदमतें की जो इस ख़त इस घर के ताल्लुक़ में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर फ़र्ज़ फरमाई गई थीं। बेटा, बेटे का मज़मून बीच में दाखिल है, वरना उसका अलग ज़िक्र नहीं यहाँ। तो इब्राहीम बाज़ दफ़ा बाप का फ़ेल यानी बेटे का फ़ेल बाप की तरफ मंसूब हो जाता है, या बाप से जो वादा किया जाए वो बेटे के हक़ में पूरा होता है। तो यहाँ इन दोनों का आपस में कामिल इम्तिजाज भी हज़रत इस्माईल के हक़ में एक बहुत बड़ी तारीफ़ है कि जो काम इब्राहीम को कहा गया था वो अमलन हज़रत इस्माईल ने पूरा किया और जब तक ज़िंदा रह गए ये रहे यही काम किया कि हर आने वाले की खातिर की, घर को साफ़ रखा और हर तरह से आने वालों को आराम पहुंचाया। वअज़्ज़िन फ़िन्नास बिल हज्ज, और लोगों में, बनी नौ इंसान में ये ऐलान आम कर दे कि वो हज के लिए आया करें। यातू का रिजालन, तेरी तरफ आएंगे, रिजालन पैदल भी, यातू का वो आएंगे यानी अन्नास, पैदल भी आएंगे, वो अला कुल ज़ामिरिन, और हर ऐसी सवारी पर भी जो लंबे सफ़र की सोबत से दुबली हो गई हो। यातीन मिन कुल फ़ज्जिन अमीक़, ये सब आने वाले यानी सवारियाँ, यातीन का लफ्ज़ सवारियों की तरफ है मगर जो सवार हैं वो भी शामिल हैं इसमें। मिन कुल फ़ज्जिन अमीक, हर खुले गहरे रास्ते से। अब हर खुला गहरा रास्ता क्या होता है? दो तरह दो तीन तरह से इसके माने लिए जा सकते हैं। एक तो ये कि जो सवारियाँ दुबली हो जाएंगी चल चल के, उनकी जिन सड़कों पर चलती हैं वो भी गहरी हो जाएंगी, क्योंकि जिन सड़कों पर बहुत चला जाए वो गहरी होती चली जाती हैं।
बस खड्डे पड़ जाएं या सड़क सारी सड़क की सड़क गहरी हो जाए, ये फ़ज्जन अमीक के अंदर दाखिल है। यानी ये बात फ़ज्जुल अमीक के मजमून में दाखिल है। फ़ज वैसे खुले बड़े रास्ते को कहते हैं, शाहराह को भी फ़ज कहा जाएगा। तो बड़े बड़े बैनुल अक़वामी रास्तों पर वो आएंगे जो गहरे हो चुके होंगे, एक ये माना। दूसरा अमीक से मुराद उनका आगाज़ जो है वो बहुत दूर का है। बस बाज़ तर्जमा करने वालों ने ये भी तर्जमा किया है, वो बहुत दूर के खुले रस्तों से आएंगे या दूर दूर के खुले रस्तों से आएंगे। तीसरा माना मैं समझता हूँ कि यातीना में हर किस्म की सवारियाँ, सिर्फ ऊँटनियाँ ही नहीं, क्योंकि ऊँटनियों को जिन सवारियों ने बेकार कर दिया आखिरी ज़माने में, वो भी तो शामिल हैं इस मजमून में। पर इस पहलू से समंदरों पर चलने वाली सवारियाँ जो गहरे समंदरों पर से आएंगी, वो भी फज्जन अमीक, खुले और गहरे के मजमून को ज़ाहिर करती हैं। बस ये सारे मानी बर, बर वक्त इसमें से निकल सक निकलते हैं और और अरबी मजमून के लिहाज से और अक्ल के लिहाज से निकल सकते हैं। थुम्मल यक़दू तफ़तहुम तफ़तहुम, क्या रह गई एक आयत? अच्छा अच्छा ठीक है। लियशहदू मनाफ़िअ लहुम, ताकि वो उन मनफ़ियतों को देखें जो उनके लिए मुक़द्दर हैं। वो आएंगे ताकि उन मनफ़ियतों को अपनी आंखों के सामने देख लें, अपने मनफ़ियतों का मुशाहदा कर लें जो मुक़द्दर हैं। वो कौन सी मनफ़ियतें हैं? कुछ ज़ाहिरी रिज़्क़ की, कुछ बातिनी रिज़्क़ की। वयज़कुरुस्मल्लाह फ़ी अय्याम मालूमातिन, इसलिए चूँकि रूहानी मनफ़ियतें ज़्यादा अहमियत रखती हैं, इसलिए अगरचे कुर्बानी के ऊपर पढ़ने वाले ज़िक्र का पढ़ने वाला ज़िक्र बज़ाहिर यहाँ दिखाई देता है, मगर जब आप आयत को पढ़ें तो पहला ज़िक्र इलाही कुर्बानी के ज़िक्र से अलग भी दिखाई देता है। लियशहदू मनाफ़िअ लहुम व यज़कुरुस्मल्लाहि फ़ी अय्याम मालूमात, ताकि वो अपने मन अपनी मनफ़ियतों का मुशाहिदा करें और अल्लाह का ज़िक्र बहुत करें। फ़ी अय्याम मालूमात, ऐसे दिनों में जो मालूम हैं। दूसरा इसका ताल्लुक बहीमतिल अनाम से है जिसका ज़िक्र साथ आ रहा है। तो इसलिए तर्ज़ कलाम ऐसी है कि बयक वक्त रूहानी और जिस्मानी माने दोनों ही इतलाक़ पा रहे हैं।
इस लिहाज से तर्जमा ये बनता है दूसरे पहलू से कि वो मालूम दिन जो मालूम कुर्बानी के दिन है, अयामी मालूमात से मुराद हज के बाद जो कुर्बानी के मालूम अयाम हैं तीन दिन, उन अयाम में वो उन कुर्बानियों पर ज़िक्र इलाही करें जो बहीमतिल अनाम हैं, जानवरों में से मवेशी। बहीमतिल अनाम, इसकी तरतीब तरकीब क्या बनेगी? इन माने तो यही हैं, चौपाए मवेशी। बज़ाहिर लगता है कि ये होना चाहिए अनाम मिनल बहीमा। बहीमा चौपाए को कहते हैं जिनमें हराम जानवर भी दाखिल हैं। तो मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, इसकी तरकीब क्यों नहीं बताएं? मोमिन साहब जो तरकीबें बनाने के माहिर हैं वो तो हैं ही नहीं आज यहाँ। अल अनाम वो जानवर हैं जो ऊँट सबसे पहले, भेड़, बकरी, गायें, भैंसें, बैल वगैरह। कितने जोड़े हैं इसके? आठ। Quran करीम ने आठ जोड़े बताए हैं ना।
ثمانية أزواج
हाँ हाँ, तो आठ जोड़े से मुराद है हर किस्म में से दो दो, चार किस्मों में से दो दो, तो एक ऊँट हो गए हैं, हाँ
من الضأن اثنان ومن من الضأن اثنان ومن المعز اثنان ومن البقر اثنان ومن الإبل اثنان.
हाँ, और वही ऊँटों में से दो हो गए, भेड़ों में से दो, बकरियों में से दो और गाय भैंसों में से दो। ठीक है, ये हैं अनाम। और बहीमा में तमाम चौपाए आ जाते हैं। तो मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनाम, अनाम अनामों के बहीमा में से, ये मतलब बनेगा ना।
बहाइम में से अनाम।
नहीं, वो नहीं बनता फिर। अनाम में से बहाइम, लफ्ज़ी तर्जमा ये बनता है। लेकिन जहाँ तक मुझे याद है, अरबी ग्रामर में एक ये भी कायदा है कि बाज़ दफ़ा मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ सिफ़त मौसूफ़ के मानों में आ जाता है। बज़ाहिर मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ है बहीमतुल अनाम, लेकिन सिफ़त मौसूफ़ के इजहार के लिए मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ की तरकीब को भी इस्तेमाल किया जाता है। इस पहलू से इसका तर्जमा सिफ़त मौसूफ़ का किया जाएगा, यानी उन अनाम पर वो ज़िक्र इलाही करें जो बहीमा हैं, बहीमा अनाम पर। ठीक है, मैं आप लोगों की तरफ इसलिए नहीं देख रहा कि ये आप लोगों के गिरफ्त से बाहर की बातें हैं। <laughs> तो जो समझते हैं इस ज़ुबान को उनकी तरफ मैं देख रहा हूँ, इसलिए। बहीमत अनाम फ़कुलू मिनहा व अतिमुल बाइस अल फ़कीर, बस उसमें से खाओ और बाइस को भी खिलाओ। बाइस हर मुसीबत ज़दा, जो भूख का मारा हुआ, तकलीफ़ में मुब्तला, बास कहते हैं ना तकलीफ़ को, तो बाइस हर तकलीफ़ वाले को, अल फ़कीर को भी, अल बाइस अल फ़कीर, हर ऐसे फ़कीर को, हर ऐसे तकलीफ़ में मुब्तला को फैलाओ, खिलाओ जो नादार हो। अल बाइस अल फ़कीर ये सिफ़त मौसूफ़ हैं, मतलब है हर नादार फ़कीर, हर भूखे तकलीफ़ में मुब्तला फ़कीर को भी इसी में से खिलाओ। थुम्मल यक़ज़ू तफ़सहम, जब पहले भी मैंने तफ़सा पढ़ा था, मैं वापस आ रहा था जब आपको मौका मिल गया बताने का, मैं पहले भी एक दफ़ा पढ़ चुका, मुझे याद आ गया था। तो तफ़सा लफ्ज़ है, तफ़सा गलत है। थुम्मल यक़ज़ू तफ़सहुम, फिर वो उतार दें, दूर कर दें अपने मैल। इसके भी दो ही माने बयक वक्त इतलाक़ पाते हैं। उसके बाद वो फ़ारिग होकर नहाएं धोएं और अपने दिलों के मैल साफ़ करें, अपनी रूह की मैल कुचैल उतारें। वलयूफ़ू नुज़ूरहुम, और अपनी मानी हुई मन्नतें पूरी करें। वल यतवफ़ू बिल बैतिल अतीक़, और वो कदीम घर के चक्कर लगाएं, कदीम घर का तवाफ़ करें। यानी खाना काबा को अतीक घर फरमाया गया, जो मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि मैं समझता हूँ कि ये सबसे पहला निशान है इंसान की सिविलाइजेशन का जो यहाँ बनाया गया था। और चूँकि वो पहला आदमी आदम से भी बहुत पहले वो नबी नहीं होगा, इसलिए उसका नाम भी नहीं लिया, ना इसको ज़रूरी समझा गया। लेकिन खुदा ने बनवाया था और इबादत का तसव्वुर नबूवत से पहले भी मखलूक़ात में भी मौजूद है। इसलिए हो सकता है कि या वो ऐसा नबी होगा जिसका ज़िक्र तारीख़ी तौर पर महफूज करना खुदा ताला ने ज़रूरी नहीं समझा, या बेशुमार इतने गुज़र चुके हैं आदम कि सबका सिलसिला अगर अल्लाह ताला बयान करता तो एक ना ख़त्म होने वाली किताब बन जाती। तो जो भी मसलत है, आगाज़ में इस मकान को बनाने वाले का कोई नाम कहीं नहीं मिलता, ना Quran में ना हदीस में। इसलिए इसे अतीक कहा गया है, कदीम तरीन एंशंट घर का फिर वो तवाफ़ करें। इसके बाद ज़ालिका वमन युअज़्ज़िम हुरुमातिल्लाहि फ़हुव खैरुल लहू इंद रब्बिह। इसी तरह हमने हुक्म दिया, यानी पहला जो बातें चली आ रही हैं उनके अंदर वो ज़ालिका के मफ़हूम के अंदर दाखिल होकर उन्हीं की तरफ इशारा करेंगे। ये जो बातें हम फरमा रहे हैं इनमें ये भी शामिल समझो, वमन युअज़्ज़िम हुरुमातिल्लाहि, कि जो भी अल्लाह ताला के शायर की ताज़ीम करता है। हुरमात के तर्जुमे में दिक्कत महसूस की गई है। बाज़ लोगों ने ये तर्जुमा किया जो खुदा ताला की हुर्मत वाली बातों की ताज़ीम करता है, बाज़ कहते हैं हुर्मत वाली चीज़ों की तारीम की ताज़ीम करता है। मगर शायर में ख़ुद अम्बिया दाखिल हैं, हज़रत Muhammad रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर में सबसे बड़े, जानवर भी दाखिल हैं जिनको कुर्बानी के लिए वक्फ़ कर दिया जाए, जगहें भी दाखिल हैं जैसा कि खाना काबा, अय्याम भी दाखिल हैं, इसलिए उनको चीज़ें भी नहीं कहा जा सकता। और हुर्मत वाली दूसरी क्या बात बताई थी,
जगह और चीज़ें।
जगहें या चीज़ें। इसलिए बेहतरीन तर्जमा वही बनेगा कि शायर ही कहा जाए। वो तमाम हुर्मत वाली वो वो, वो सब कुछ जिसको अल्लाह ने हुर्मत दी है, ये कह सकते हैं। या शायर कह दें या ये कहें वो सब कुछ जिसे अल्लाह ने हुर्मत बख्शी है उसको, उसकी वो इज़्ज़त करें।
और ये तर्जमा करें तो फिर ये माने होगा वमन युअज़्ज़िम हुरुमातिल्लाह, बस वो जो शख्स भी है, जो लोग भी उन सब उन सब की इज़्ज़त करते हैं जिनको अल्लाह ने इज़्ज़त बख्शी है। फ़हुव खैरुल लहू, क्योंकि ज़ाहिर सिंगल में यानी वाहिद में ज़मीर जा रही है, तर्जमा फिर यूँ करेंगे, दोबारा मैं ठीक कर देता हूँ। जो भी खुदा ताला की तरफ से हुर्मत दी जाने वाली, फिर चीज़ें आ जाएगा नहीं, जो भी उन सब की ताज़ीम करेगा जिनको अल्लाह ने हुर्मत अता फरमाई है, या जो भी अल्लाह के शायर की अज़मत करेगा या की ताज़ीम करेगा, फ़हुव खैरुल लहू, तो ये बात करना हुआ, ऐसी ये बात उसके लिए बेहतर होगी, इंदा रब्बे ही, उसके रब के नज़दीक। व उहिल्लत लकुमुल अनामो, और तुम्हारे लिए अनाम हलाल करार दे दिए गए हैं, इल्ला मा युतला अलैकुम, सवाए उसके जो तुम पर पढ़ा जाता है कि यह हराम है, हराम है, हराम है। पढ़ा जाता है मुराद है कि कई बार तुमसे ज़िक्र गुजर चुका है, Quran कई दफ़ा ज़िक्र करता है। वो अनाम जो अनाम होते हुए भी Quran करीम में बारहा हराम के तौर पर बयान किए गए हैं, उनके सिवा बाकी सब अनाम तुम्हारे लिए हलाम हलाल हैं। फ़ज्तनिबुर रिज्सा मिनल औथान, बस तुम खुदा ताला के सिवा जिन चीज़ों की, जिन बुतों की, असल में है रिज्सा मिनल औथान, बुतों में की नापाकी से एहतराज़ करो। बुतों की नापाकी से मुराद है शिरक से। तो फ़ज्तनिबु रिज्सा मिनल औसान, बुत परस्ती के शिरक से, की, के, की, की गंदगी से एहतराज़ करो। वज्तनिबु कौल ज़ूर, और झूठ से भी बचने की हर मुमकिन कोशिश करो। यहाँ शिरक और झूठ को इकट्ठा कर दिया गया है, और अमर वाक़या ये है कि झूठ और शिरक एक ही चीज़ के दो नाम हैं। जब हक ना बचा सके जो अल्लाह है, तो फिर झूठ की तरफ इंसान रुजू करता है जो गैरुल्लाह है। तो औसान के साथ झूठ को मानना ये बहुत ही अहम मज़मून है, जिसे हमें कोशिश करके अपने नफ्स की बारीकियों तक जारी करना चाहिए।
दोनों मुट्ठियाँ बंद हो गई। चलें जी, बत्तीसवीं आयत हमने पढ़नी है अब, हैं? और चूँकि मैंने कहा अगर चार पाँच मिनट ज़्यादा मिल जाए तो क्या हर्ज है, हैं? क्योंकि आज हमारा जो दर्स है ये कल भी है, नहीं फिर ठीक, कोई बात नहीं, बाकी कल इंशाअल्लाह।
कल।
मैं समझा था रमज़ान के बाद होगा बाकी। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।